So guys, अगर बात करते हैं इस साल के one of the most awaited smartphones की, तो इसमें डेफिनेटली OnePlus Z का नाम आता है। इस स्मार्टफोन का वेट दोस्तों कस्टमर्स काफी टाइम से कर रहे हैं और जल्द ही दोस्तों आपको ये मार्केट में देखने को मिलेगा। पहले ऐसे लीक्स थे दोस्तों कि OnePlus इस स्मार्टफोन को लेके आएगा 8 Lite के नाम से, उसके बाद रूमर्स आए कि ये OnePlus Z के नाम से आएगा। अब कुछ रिसेंट लीक्स की माने तो ये OnePlus Nord के नाम से आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। जितनी कंफ्यूजन दोस्तों इसके नाम को लेके है उतनी ही इसकी स्पेक्स को लेके भी है, क्योंकि काफी सारी नई डिटेल्स इस स्मार्टफोन के बारे में आती रहती है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी लेटेस्ट जानकारी के बारे में कि क्या इस स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलेगा और कैसा ऑप्शन होने वाला है ये आप सबके लिए। और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी टेक वीडियोस मिलती रहें। सो दोस्तों, जिन कस्टमर्स का बजट कम है और जो OnePlus 8 series को अफोर्ड नहीं कर सकते उनके लिए OnePlus Z best option होगा, क्योंकि दोस्तों ये आपको देखने को मिलेगा मिड रेंज सेगमेंट में और काफी अच्छी स्पेक्स के साथ में ये काफी अच्छे प्राइस पे आने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको 6.5 इंच की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगी। और दोस्तों अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और इसके अलावा डिजाइन की बात करें तो यहाँ पे आपको पंच होल का डिजाइन दिया गया है जो कि सेंटर में होने वाला है। ये किसी भी OnePlus के स्मार्टफोन से डिफरेंट डिजाइन है दोस्तों और काफी अच्छा डिजाइन दिया है कंपनी ने। तो यहाँ पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी डिस्प्ले के मामले में, काफी कमाल का स्मार्टफोन ये होने वाला है। डिस्प्ले के बाद अगर बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पे भी काफी कमाल किया है OnePlus ने, क्योंकि इसके अंदर आपको देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 765G chipset और दोस्तों ये 5G के साथ में आने वाला है, तो काफी अच्छी परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। अगर वेरिएंट्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 6GB से लेकर 12GB तक का रैम देखने को मिलेगा और वहीं पे 128GB तक की स्टोरेज इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी। तो परफॉर्मेंस वाइज भी गाइज काफी कमाल का ये स्मार्टफोन होने वाला है और डेफिनेटली गाइज यहाँ पे ऑक्सीजन OS का सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो काफी स्मूथ परफॉर्मेंस आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला है। एक और जो इस स्मार्टफोन की हाईलाइट है दोस्तों वो है इसका कैमरा सेटअप। पहले ऐसे रूमर्स थे कि यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जिसमें कि प्राइमरी कैमरा लगा होगा 48 मेगापिक्सल का, लेकिन अगर लेटेस्ट लीक्स की माने तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा और इसमें प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का होने वाला है। अगर गाइज OnePlus इस स्मार्टफोन के अंदर एक 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप डाल देता है तो ये काफी कमाल की बात होगी और कस्टमर्स डेफिनेटली इसको पसंद करने वाले हैं। अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो आपको पंच होल में लगा हुआ एक 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा सेल्फीज के लिए, तो यहाँ पे भी आपको काफी अच्छी क्वालिटी देखने को मिलने वाली है। इसके अलावा दोस्तों इसकी बैटरी की भी डिटेल्स लीक हो चुकी हैं और यहाँ पे आपको 4300 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी जो कि 30 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ में आने वाली है। 30 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग दोस्तों OnePlus 8 series के अंदर भी आपको देखने को मिलती है, तो यहाँ पे भी सेम फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है जो कि काफी अच्छी बात है। अगर डिजाइन वाइज बात करें तो बैक से देखने में ये OnePlus के सभी स्मार्टफोन से डिफरेंट आपको लगेगा और कैमराज इसमें दोस्तों साइड में लगे हुए मिल जाएंगे। इसके अलावा बैक में आपको गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगी। तो ये थी दोस्तों सभी डिटेल जो कि OnePlus Z smartphone के बारे में आई है। अब देखना ये इंटरेस्टिंग होगा कि ये किस नाम से आएगा और क्या ये सभी स्पेक्स इसके साथ में आने वाली हैं। अगर प्राइसिंग की बात करें तो लीक्स के अकॉर्डिंग ये 25,000 के बजट में आएगा और ऐसे रूमर्स है दोस्तों कि ये 10 जुलाई को आपको मार्केट में देखने को मिल सकता है। तो आपको ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा OnePlus Z smartphone के लिए।
Definitely ये नेक्स्ट मंथ कंपनी की तरफ से अनाउंस होगा और आप इसको मार्केट में देख पाएंगे। तो दोस्तों काफी जल्दी ही OnePlus Z smartphone आने वाला है और काफी सारे कस्टमर्स को ये डेफिनेटली पसंद आएगा जो कि मिड रेंज सेगमेंट का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं। आप हमें बताइए दोस्तों कि आप OnePlus Z के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस स्मार्टफोन की तरफ जाना चाहेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिए और ऐसी टेक वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day.